हेलो अन्योंग आर्मी, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Khadoos husband का part 6। पर ये पार्ट शुरू होने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
तायांगी, मैंने तुम दोनों का कमरा फूलों से सजा दिया है और अब मैं जा रही हूँ। बाय बाय। ओके दीदी।
जंगकुक, तुम्हारी शादी की आज first night है, ऑल द बेस्ट।
अरे देवर जी, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? जाइए कमरे में, तायांगी आपका इंतजार कर रही है।
first night और मेरी कभी भी नहीं।
क्या सोच रहे हो जंगकुक? जाओ जल्दी बेटा, तायांगी तुम्हारा इंतजार कर रही होगी।
ऑल द बेस्ट भैया।
ऑल द बेस्ट बेटा।
आज ये सबको हो क्या गया है? आज तो मुझे ऐसे ट्रीट कर रहे हैं जैसे मैं जंग के मैदान में जंग लड़ने जा रहा हूँ।
हम्म, आज हमारी first night है। अरे जंगकुक आ गया। जंगकुक तुम आ गए?
कैसे आराम से बैठे हुए हैं मेरे बेड पे, मेरे कमरे पे कब्जा कर लिया, अब मेरे बेड पे भी कब्जा करना चाहती है ये।
जंगकुक क्या सोच रहे हो? देखो ना हमारा कमरा कितना ब्यूटीफुल सजाया है दी ने।
देखो, तुम्हें इस कमरे में रहने की इजाज़त मिल गई है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुम्हारे साथ ये बेड भी शेयर करूँगा। मेरा बेड मैं किसी के साथ शेयर नहीं करता हूँ।
जंगकुक तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो? मैं तुम्हारी वाइफ हूँ। तुम्हारे कमरे पे, तुम्हारे बेड पे, तुम्हारी हर चीज़ पे, यहाँ तक कि तुम पे मेरा पूरा हक है जंगकुक।
हक? माय फुट, तुम हक की बात कर रही हो। तुमने मेरे साथ ज़बरदस्ती शादी की है और तुम्हें लगता है मैं तुम्हें हक दूंगा?
जंगकुक, मैं तुम्हारे पास हक नहीं मांग रही हूँ। मुझे सिर्फ यही पता है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ और इसी वजह से मैंने तुम्हारे साथ शादी की जंगकुक। पर अब हम ये सब बातें क्यों कर रहे हैं? हमारी first night है। ये देखो, मम्मी जी ने तुम्हारे लिए बनाना मिल्क भेजा है। वो कह रही थी कि तुम्हें ये बहुत ज़्यादा पसंद है। ये लो जंगकुक।
मुझे नहीं चाहिए।
पर क्यों जंगकुक? ये तो तुम्हारा फेवरेट है ना।
मैंने कहा ना मुझे नहीं पीना तो नहीं पीना।
ओके ओके, काम डाउन। तुम्हें नहीं पीना तो क्या, मैं पी लेती हूँ। हम्म, बहुत टेस्टी है।
पागल लड़की।
वाह, मज़ा ही आ गया, सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। हम्म।
क्या टेस्टी है?
हाँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। मम्मी जी बहुत अच्छा बनाना मिल्क बनाती है।
बहुत टेस्टी है। क्या ये सारा बनाना मिल्क पी जाएंगी? बस करो, अब ये बनाना मिल्क मैं पीऊँगा। मम्मी ने ये मेरे लिए भेजा है तो इसे मैं ही पीऊँगा।
अरे ऐसे कैसे? पहले तो तुम मना कर रहे थे ना।
हाँ मना कर रहा था पर लेकिन अब मुझे पीना है। लाओ मेरा बनाना मिल्क मुझे।
ओके ओके, दे रही हूँ, ये लो।
हम्म, कितना अच्छा बनाती है मेरी मम्मी बनाना मिल्क।
देखो तो कैसे बने जैसा दिख रहा है कुकी।
बिल्कुल क्यूट।
क्या देख रही हो तुम मेरे तरफ़? मैं ये बनाना मिल्क तुम्हें नहीं देने वाला, समझी तुम?
अरे तो पियो ना तुम्हारा बनाना मिल्क, मैं कहाँ तुम्हारे पास मांग रही हूँ, दे दो मुझे, दे दो बनाना मिल्क। चलो अब मुझे नींद आ रही है, मैं सो रही हूँ।
रुक जाओ, तुम मेरे बेड पे नहीं सो सकती, तुम वहाँ सोफे पे जाके सो जाओ।
क्या जंगकुक, तुम्हें सच में लगता है कि मैं सोफे पे जाके सोऊंगी?
और नहीं तो क्या?
नहीं, तुम बिल्कुल गलत बोल रही हो, मैं सोफे पे नहीं सोऊंगी, मैं यहीं पे बेड पे ही सोऊंगी, मैं यहाँ से उतरूंगी नहीं।
नहीं, मैं तुम्हें बेड पे नहीं सोने दूंगा, यहाँ पे सिर्फ मैं सोता हूँ और तुम्हें सोफे पे ही सोना पड़ेगा।
नहीं, क्यों सोऊं मैं सोफे पे? अगर ये बेड है इतना बड़ा तो हम दोनों ये बेड शेयर कर सकते हैं। आखिरकार तुम्हें प्रॉब्लम क्या है जंगकुक, मैं क्यों नहीं सो सकती इस बेड पे?
क्योंकि ये बेड मेरा है और इस पे मुझे अकेले सोने की आदत है। सो प्लीज़ तुम वहाँ पे जाके चुपचाप सो जाओ।
तुम्हें क्या लगता है जंगकुक, तुम कहोगे जाओ सोफे पे जाके सो जाओ और मैं तुम्हारी बात मान जाऊंगी? तुम्हें सच में ऐसा लगता है?
देखो, तुम मेरे साथ बहस मत करो।
अच्छा, तो अब मैं बहस कर रही हूँ?
ओ शट अप, तुम वहाँ पे जाके जल्दी सो जाओ, मुझे बहुत नींद आ रही है और मुझे कल ऑफिस भी जाना है जल्दी, तो मेरा दिमाग मत खाओ, मुझे शांति से सोने दो।
तो तुम्हें रोका किसने जंगकुक? तुम सो सकते हो मेरे बगल में।
नहीं, मैं तुम्हारे साथ हरगिज बेड नहीं शेयर करूँगा।
ओ मेरे क्यूट बनी, तुम्हें लगता है मैं इस बेड पे से उतरूंगी? तुम्हें अगर नहीं सोना तो मत सो, मुझे नींद आ रही है, मैं तो सो रही हूँ। आ, बहुत ज्यादा नींद आ रही है।
हे सुनो, तुम सो मत, उठो उठो मेरे बेड पे से।
क्या हुआ बनी, चिल्लाओ मत, नींद आ रही है, तुम भी सो जाओ अगर सोना है तो।
क्या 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 मैं चिल्ला रहा हूँ? हे उठो, तुम ऐसे कैसे सो सकते हो मेरे बेड पे? उतरो उतरो मेरे बेड पे से। क्या ये तो सो गई, अब मैं कहाँ सोऊं? इसके पास तो मैं बिल्कुल भी नहीं सोने वाला। चल जंगकुक, सोफे पे ही सो जा, आज के दिन तुझे सोफे पे ही सोना पड़ेगा। ये दोनों ऐसे ही लड़ाई करते करते सो जाते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग जंगकुक अपनी बात लेके बाथरूम से बाहर आता है और देखता है कि तयांगी अभी भी सो रही होती है। देखो तो सोते हुए कितनी मासूम लग रही है, लेकिन इसकी वजह से मुझे कल रात सोफे पे सोना पड़ा। मुझे तो अब ऐसा लगने लगा है ये मेरा घर ही नहीं है, मैं किसी और के घर में रहता हूँ। जंगकुक इन माइंड ये सब सोच रहा था, तभी तयांगी अपनी नींद से जाग जाती है।
गुड मॉर्निंग जंगकुक।
जंगकुक तयांगी को इग्नोर करता है और ऑफिस के लिए रेडी होने लगता है।
जंगकुक, इतने सुबह सुबह तुम कहाँ जा रहे हो?
तुमसे मतलब, मैं कहीं भी जाऊं तुम्हें क्या?
अपनी वाइफ से नहीं तो किससे मतलब रहेगा?
देखो, तुम खुद को मेरी वाइफ कहना बंद कर दो। तुम नहीं हो मेरी वाइफ। भले ही हमारी शादी हो गई हो, पर मैं तुम्हें अपनी वाइफ कभी नहीं मानूंगा।
तुम्हारे ना मानने से क्या होता है जंगकुक? सच्चाई तो सच्चाई ही होती है। तुम कितना भी झुठला लो, लेकिन हम दोनों हमेशा ही हस्बैंड वाइफ ही रहेंगे।
तुम्हारे साथ तो बात करना ही बेकार है। ऐसा कह के जंगकुक अपने कमरे में से बाहर चला जाता है और फिर ऑफिस के लिए निकल जाता है।
ये जंगकुक कितना खड़ूस और अकड़ू है, मेरी कोई बात नहीं मानता है।
जंगकुक, तुम इतनी जल्दी जल्दी में कहाँ जा रहे हो? वो भाई, मैं ऑफिस जा रहा हूँ। पर इतनी सुबह सुबह हमारा ऑफिस नहीं खुलता है जंगकुक, और हम ऑफिस साथ में जाते हैं, फिर तुम अकेले क्यों जा रहे हो? वो भाई, कुछ अर्जेंट काम है, इसलिए जल्दी जाना पड़ रहा है। आप बाद में आ जाएंगे पापा के साथ। अर्जेंट काम और इतनी सुबह सुबह क्या काम है?
क्या हुआ जंगकुक, तुम इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रहे हो?
वो मम्मी, मैं ऑफिस जा रहा हूँ।
पर बेटा, आज तुम्हारी शादी का पहला दिन है, तुम्हें तैयांगी बहू के साथ रहना चाहिए, फिर तुम ऑफिस क्यों जा रहे हो?
मम्मी, मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम है, प्लीज़ मुझे जाने दीजिए। और फिर जंगकुक ऑफिस के लिए चला जाता है।
हे भगवान, क्या करूँ मैं इस लड़के का, मेरी कोई बात ही नहीं सुनता है।
और तभी तयांगी भी अपनी बात लेके नीचे रेडी होके आ जाती है और सबको गुड मॉर्निंग विश करती है।
गुड मॉर्निंग मम्मी जी, गुड मॉर्निंग जीजा जी, दीदी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग तयांगी बहू, गुड मॉर्निंग तयांगी।
Good morning Taeyangi.
Good morning बच्चों, गुड मॉर्निंग जीनू। अरे जीनू, हमारा जंगकुक नहीं दिखाई दे रहा है, कहाँ है? सो रहा है क्या वो?
नहीं आरएम जी, वो ऑफिस चला गया है।
क्या इतनी सुबह सुबह?
हाँ, कह रहा था कि उसे कुछ काम है। मैंने तो उसे बहुत रोकने की कोशिश की, पर वो हमारी बात ही कहाँ सुनता है। गुड मॉर्निंग पापा जी।
गुड मॉर्निंग बेटा। पर जंगकुक ऐसा कैसे कर सकता है? उसकी अभी अभी शादी हुई है, उसे तैयांगी बहू के साथ रहना चाहिए था। मैं ऑफिस जाके उसे डांटूंगा।
आ, नहीं पापा जी, जंगकुक कह रहा था कि उसे बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट काम है, इसलिए गया वो, वरना नहीं जाता वो।
शायद तुम ठीक कह रही हो बहू।
चलिए आज मैं आप सबके लिए नाश्ता बनाती हूँ।
क्या भाभी, आप बनाओगे?
हाँ होगी।
फिर तयांगी सबके लिए नाश्ता बनाती है और सबको सर्व भी करती है और सबको नाश्ता पसंद भी आता है।
तैयांगी बहू, आज तो तुमने बहुत ही अच्छा नाश्ता बनाया था, पर तैयांगी बहू, जंगकुक तो घर से भूखे पेट ही निकल गया था और मुझे पता है वो बाहर से भी कुछ ऑर्डर करके नहीं खाएगा।
शायद मुझे उसके लिए टिफ़िन भिजवाना पड़ेगा। मम्मी जी, जंकुक के लिए मैं टिफ़िन ले जा सकती हूँ? बहू, ये भी क्या कोई पूछने की बात है? ऑफ कोर्स तुम जा सकती हो। हम्म, कुकी को ऑफिस में जाके सरप्राइज दूंगी।
Thank you for watching my video army. Next part बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, तो जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और comment भी करना। Thank you, bye bye, सारंगे।